आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Bacillus thuringiensis is the biocontrol agent introduced to control. पूछा गया है कि जो Bacillus thuringiensis है वो बायोकंट्रोल एजेंट किसके काम में या फिर किसके अगेंस्ट यूज किया जाता है। तो इसको हम लोग दूसरे नाम से शॉर्ट फॉर्म में बीटी टॉक्सिन हिसाब से जानते हैं। और ये जो बीटी टॉक्सिन होता है ये बेसिकली एक प्रोटीन होल्ड करता है जिसे हम लोग क्राई प्रोटीन कहते हैं। और ये क्राई प्रोटीन जो है ये बहुत ही ज़्यादा हार्मफुल होता है इंसेक्ट्स के ऊपर। और इंसेक्ट्स जब इसे खा लेते हैं तो उनके गट में जाके रिएक्शन होता है, टॉक्सिक रिएक्शन, और उस रिएक्शन के वजह से क्या होता है कि जो इंसेक्ट्स होते हैं वो ज़्यादातर लिव नहीं कर पाते और इसी तरीके से वो डाई आउट कर जाते हैं। और बेसिकली जहाँ पे ये बीटी टॉक्सिन यूज होता है वो किया जाता है बटरफ्लाई कैटरपिलर्स के लिए। और ये कैटरपिलर्स जब भी ये क्राई प्रोटीन जो कि बीटी टॉक्सिन से मिलता है इनटेक कर लेते हैं तो उनके गट में जाके ये रिएक्शन करके उन्हें मार देते हैं। तो इसी वजह से बीटी टॉक्सिन यानी कि Bacillus thuringiensis को as a bio control agent use किया जाता है। तो इसलिए हम लोग फोर्थ ऑप्शन को ही यहाँ पे टिक करेंगे जो कि करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। और बाकी को अगर देखें तो जो रोड रेंट्स होते हैं इन्हें जो, जिसको हम लोग माइज या रैट्स के नाम से जानते हैं, तो ये किल कैसे होते हैं, तो बेसिकली इनके लिए पेस्टिसाइड्स जो हैं वो यूज किया जाता है। वैसे मॉस्क्यूटोज के लिए जो यूज किया जाता है बायो कंट्रोल एजेंट्स में वो होते हैं ड्रैगन फ्लाइज, और ग्रास हॉपर के लिए जो है वो बग्स यूज किए जाते हैं जो कि इन्हें इनटेक करते हैं। तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन जो करेक्ट आंसर है वो हो जाएगा बटरफ्लाई कैटरपिलर, और उसी को हम यहाँ पे टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।